हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सेवक सिंह और आप देख रहे हो mister Sewak mechanical YouTube channel. आज की दोस्तों जो वीडियो है वो है किसी भी इन्वर्टर किट में जो हम MOSFET लगाते हैं इसके बारे में। अगर आप नया नया काम सीख रहे हो तो आपके लिए यह वाली जानकारी बहुत बढ़िया रहेगी। आप पूरी वीडियो देखें, आपके बहुत काम आने वाली है। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कौन से इन्वर्टर में कौन सा MOSFET लगाना चाहिए। वैसे अगर हम MOSFET की बात करें तो MOSFET दो तरह के आते हैं, एक है एन टाइप और एक है पी टाइप। तो जितने भी इन्वर्टर वाले बोर्ड है इसमें एन टाइप MOSFET यूज होते हैं। मान लीजिए आपके पास पी पचपन आई सी है तो आप किसी में भी ये लगा सकते हो। लेकिन फिर भी अगर आप देखते हो जब कंपनी से कोई सेट आता है, जैसे यह वाला एक स्क्वेयर वेव है दो हीट सिंक वाला, और यह है हमारे पास एक साइन वेव, या यह कोई भी हो सकता है जिसमें तीन हीट सिंक लगी हो, तो ये है साइन वेव। और दोस्तों ये जितने भी MOSFET अलग-अलग नंबर के होते हैं, इनका जो वाटेज है, वोल्टेज है और एम्पेयर वो सभी अलग-अलग होती है। फिर आपको इसके बारे में कैसे पता चलेगा कि आपने कौन सा MOSFET किस किट में लगाना है? इसके लिए मैं आपको एक Website का link दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वहां पर आपने अपना जो भी आपके पास किसी किट में से MOSFET पहले लगा हुआ है उसका नंबर वहां पर सर्च करना है और उसकी पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। मैं आपको एक बार थोड़ा बताना चाहता हूं कि ये वाले जो स्क्वेयर वेव है इसके अंदर जो MOSFET यूज होते हैं ये जैसे कि पी पचपन एन सिक्स, यानी कि ये साठ वोल्टेज के MOSFET रहते हैं, और, और जो साइन वेव किट है इसके अंदर जो MOSFET रहते हैं वो तीस वोल्ट के रहते हैं। इसमें ज़्यादा जो यूज होते हैं नंबर वो है नब्बे एन जीरो थ्री, तीस वोल्ट वाले। बाकी जो इसके एम्पेयर है, वोल्टेज है, वो मैं अभी आपको इस Website में आपको दिखाऊंगा कि आपने जब भी कोई MOSFET लगाना है कोशिश करें कि इसमें तीस वोल्ट वाला ही लगाएं और जो स्क्वेयर वेव है इसमें साठ वोल्ट वाला MOSFET ही लगाएं। बाकी डिटेल हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपको दिखाते हैं। जैसे ही आप यह वाला link ओपन करोगे आपको यह वाली विंडो मिलेगी और आपने इसको क्या करना है कि थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, जहां पर आपको यह सर्च का ऑप्शन यह दिखाई देगा। क्योंकि जहां पर टोटल जो MOSFET है ना वो पंद्रह सौ के करीब MOSFET के डिटेल जहां पर दी गई है।
अभी हम क्या करेंगे कि जैसे हमारे पास है जी, सबसे पहला mosfet है हमारे पास, मैं आपको चार पांच mosfet यहाँ पर दिखाऊंगा। I R F Z चवालीस एन। देखिए यहाँ पर जेड चवालीस के नंबर पर काफ़ी mosfet आ चुके हैं। तो हमारा जो नंबर है वो है एन, चवालीस के बाद एन। तो यह वाला जो mosfet है हमारे सामने है, यह नंबर है हमारा I R F, और ये है जी 80 वाट के आसपास, तिरासी वाट। और जो इसके ड्रेन वोल्टेज है वो है 55, और यह तकरीबन 50 एम्पेयर के करीब है। और जो इसकी गेट सोर्स वोल्टेज है वो 20 वोल्टेज है। और जहाँ पर ये देखें पूरी की पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। इसके बाद सबसे जो ज़्यादा चलता है पी पचपन जीरो सिक्स, यह वाला, यह 110 वाट का 60 वोल्ट 50 एम्पेयर और 20 वोल्ट जो इसके गेट सोर्स वोल्ट है। इस तरह से आप किसी भी mosfet का नंबर यहाँ पर चेक कर सकते हो। ये दोनों mosfet थे स्केयर वेव में। इसके बाद है जी जो लगाए जाते हैं साइन वेव में, जिसका नंबर है नब्बे एन एफ जीरो तीन जीरो तीन। ये देखिए ये वाला नंबर है और 150 वाट 30 वोल्ट। जैसे मैंने पहले बताया कि यही जो कोड है बैक साइड में लिखा हुआ ना, यह वाला, ये है इसका कि कितने वोल्टेज का है। ये है 30 वोल्ट का। इस कोड का भी मैं आपको पूरा अभी डिटेल दिखाता हूँ। जो यह लिखा गया है 90, तो 90 का मतलब है कि 90 एम्पेयर, और जो जीरो थ्री है इसका मीन है कि ये 30 वोल्ट है। अगर जहाँ पर जीरो सिक्स लिखा जाता तो यह 60 वोल्ट का होना था। तो यह इसके वाट है। आपको यह Website के ऊपर काफ़ी आसानी रहेगी अगर आप इन्वर्टर का काम करते हो, क्योंकि जहाँ पर बहुत ही डिटेल से बताया गया है। अगर आपको अपने इन्वर्टर के लिए सेम mosfet नहीं मिल रहा जो कंपनी ने पहले लगाकर भेजा था, उसकी जगह आप जहाँ पर अपना नंबर लिखो mosfet का, उसके बाद सेम जो उसकी डिटेल होगी जो आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाता है नंबर, उसकी डिटेल मैच करवा कर लगा सकते हो। छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you. इस तरह की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें।